हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं बिना लहसुन प्याज के आलू गोभी की सब्ज़ी। इसके लिए हम एक कढ़ाई में पानी डाल लेंगे। पानी आप गोभी की क्वांटिटी के अनुसार डालें। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और गोभी। इसमें अब हम एक से दो उबाल आने देंगे। ऐसा करने से गोभी अच्छे से साफ़ हो जाती है। अगर इसमें कोई गंदगी हो वो पूरी तरह से निकल जाती है। जैसे इसमें उबाल आ जाए तब हम इसे छन्नी से छान लेंगे और इसका पानी फेंक देंगे। अब हम एक और कढ़ाई लेंगे और उसमें हम डाल रहे हैं सरसों का तेल। इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। आप कोई भी तेल ले सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे ज़ीरा। ज़ीरा को हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे कस्तूरी मेथी। ये ज़रूर डालें, इसी से आपकी गोभी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और इसे हल्का सा रोस्ट करने के बाद इसमें हम डाल देंगे डेढ़ चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक। इसे भी हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं देगी मिर्च और हल्दी। इसे भी हम कुछ सेकंड के लिए रोस्ट कर लेंगे। और अब हम इसमें डाल रहे हैं आलू। आलू को हम एक मिनट इसमें पका लेंगे, अच्छे से मसाले इसमें मिक्स हो जाएं। एक मिनट के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे ढककर अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। बीच-बीच में आप चेक करते रहें ताकि आलू जल ना जाएं। अब कुछ देर बाद हम इसे चेक कर रहे हैं और आप देख सकते हैं ये आलू अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे कद्दूकस किए हुए टमाटर। इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे गोभी। टमाटर और गोभी को हमने लास्ट में इसलिए डाला है, अगर हम टमाटर पहले डाल देंगे तो आलू अच्छे से सॉफ्ट नहीं होंगे, उन्हें ज़्यादा समय लगेगा पकने में। और गोभी इसलिए हमने एंड में डाली है क्योंकि हमने गोभी को पहले बॉईल किया था, इसीलिए अगर हम गोभी को पहले डाल देंगे तो गोभी टूट जाएगी।
इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं काले मिर्च का पाउडर, भुने हुए जीरे का पाउडर, गरम मसाला पाउडर या किचन किंग मसाला पाउडर और धनिया पाउडर। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाकर इसे हम दो से तीन मिनट अच्छे से कुक कर लेंगे ताकि अगर गोभी कच्ची हो तो वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए।
अगर आपको लगे कि आपकी गोभी कच्ची है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं, ज़्यादा पानी ना डालिएगा। इसे बीच-बीच में चेक करते रहें ताकि ये जले ना। और ये देखिए चार मिनट के बाद हमारी बिना लहसुन प्याज के गोभी आलू की सब्ज़ी तैयार है। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thank you.